दो दिन पहले ही जर्मनी में कांग्रेस अध्यक्ष rahul gandhi द्वारा RSS की तुलना मुस्लिम ब्रदरहुड से करने पर बवाल मचा हुआ है, तो इधर अपनी पार्टी अध्यक्ष से इतर जाकर MP में congress sewa dal संघ की जमकर तारीफ कर रहा है। तारीफ के लिए बाकायदा congress sewa dal Gwalior की ओर से प्रेस विज्ञप्ति जारी की गई है, लेकिन जैसे ही इस पर बवाल मचा तो सेवा दल ने हाथ खड़े करते हुए प्रेस विज्ञप्ति को फर्जी बता दिया और इसे BJP और संघ की साजिश करार दे दिया।
प्रेस नोट वाला पूरा मामला।
देखिए, congress sewa dal की तरफ से ऐसा कोई भी प्रेस नोट नहीं बांटा गया है। ये किसी ने फर्जी प्रेस नोट जारी किया है और इसमें भारतीय जनता पार्टी और RSS वालों का षड्यंत्र है। क्योंकि आज कांग्रेस की नीति, रीति और विचारधारा और congress sewa dal का जो राष्ट्रीय प्रशिक्षण शिविर आयोजित किया जा रहा है भिंड जिले में, जहां पर युवाओं को नई प्रेरणा, नया उत्साह दिया जाएगा और जिस तरीके से आज युवाओं का टर्न कांग्रेस के प्रति तेजी से बढ़ता जा रहा है, तो ये RSS के लोगों ने बौखलाकर इस तरीके का फर्जी प्रेस नोट जारी किया है और हम इसका खंडन करते हैं और इस फर्जी प्रेस नोट के बारे में हम FIR भी दर्ज कराने जा रहे हैं।
भिंड में 27 से 31 अगस्त तक सेवादल कार्यकर्ताओं का राष्ट्रीय प्रशिक्षण शिविर आयोजित होने जा रहा है। इस 5 दिवसीय शिविर को लेकर सेवादल ने press release जारी की थी, जिसमें सेवादल के पदाधिकारियों ने संघ की जमकर तारीफ की है। विज्ञप्ति में लिखा है कि संघ और सेवादल दोनों को फौजी अनुशासन और जज्बे के लिए जाना जाता है। मीडिया ने जब इस पर सवाल उठाए तो पदाधिकारी सकपका गए और सफाई देने में लग गए।
अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के द्वारा अखिल भारतीय congress sewa dal को ये अखिल भारतीय प्रशिक्षण शिविर दिनांक 27 तारीख से 31 अगस्त तक भिंड जिले के धनरुआ धाम में आयोजित किया जा रहा है। मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस केवल शिविर की व्यवस्थाओं के लिए ली है, उसमें कोई प्रेस नोट बांटा ही नहीं गया है। जो भी मैंने बोला है वो बाइट दी है, बाइट जो दी है वो आप देख लें, उसमें कहीं कोई ऐसी बात ही नहीं आई। ये तो सब फर्जी मामला है।
तो ये प्रेस नोट कहाँ से निकल के आया?
अब पता नहीं भारतीय जनता पार्टी क्या षड्यंत्र की है, क्या है क्या नहीं। मेरे द्वारा न प्रेस नोट बांटा गया है, मैंने जो कहा है वो बाइट दी है, सीधी बाइट आप देख लो मेरी उस दिन की होगी, जो होगा वो सत्य होगा।
इधर सेवा दल के संघ की तारीफ वाली press release पर MP सरकार के मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने कहा कि RSS राष्ट्रभक्त संगठन है, वो जज्बा सभी को सीखना चाहिए।
संघ RSS राष्ट्र भक्त संगठन है और जज्बा सीखना चाहिए। जो सच बात है वही मेरे ख्याल से उन्होंने कहा है। और मैं उनसे प्रार्थना भी करूंगा कि वो अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष को भी लिखें, जो मुस्लिम ब्रदरहुड कहते हैं संघ को, तो और उनको भी राष्ट्रीय अध्यक्ष जी को उनके को इनसे प्रेरणा लेनी चाहिए।
सेवा दल की ओर से जारी press release कांग्रेस अध्यक्ष rahul gandhi और सेवा दल में आपस में ही मतभेद पैदा कर रही है। rahul gandhi जहां संघ की तुलना आतंकी संगठन से करते हैं, तो सेवा दल उसे अपना आदर्श बताता है। ग्वालियर से सर्वेश पुरोहित की रिपोर्ट।